दोस्तों, इस बार दिवाली में लाखों Railway कर्मचारियों के खाते में बढ़ा हुआ बोनस आ सकता है। बोनस के संबंध में रेल कर्मियों के संघ ने दिल्ली में केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के साथ मुलाकात की है। इसमें कर्मचारियों ने मांग की है कि बोनस का कैलकुलेशन छठे के बजाय सातवें वेतन आयोग के आधार पर किया जाए। भारतीय Railway के छठे वेतन आयोग के अनुसार सात हजार रुपए प्रतिमाह न्यूनतम वेतन के आधार पर बोनस तय होता है। किंतु वर्तमान समय में Railway कर्मचारियों का न्यूनतम वेतन अठारह हजार रुपए है, जो 1 जनवरी 2016 से सातवें वेतन आयोग में Railway कर्मियों को यह वेतन मिल रहा है। ऐसे में छठे वेतन आयोग के मुताबिक कर्मचारियों के बोनस की गणना करना अन्याय है। पिछले वर्ष अठहत्तर दिनों के वेतन के बराबर सात हजार की रुपए न्यूनतम वेतन के आधार पर कुल सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन रुपए बोनस ही मिला था, जो किसी भी Railway कर्मचारी की वास्तविक कमाई को नहीं दर्शाता है, क्योंकि Railway में न्यूनतम वेतन अठारह हजार रुपए है। ऐसे में सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन रुपए का अठहत्तर दिन का बोनस न्यूनतम वेतन से कम है और यह न्यायोचित नहीं है। दोस्तों, वर्तमान समय में अठारह हजार रुपए के सही न्यूनतम वेतन के आधार पर अठहत्तर दिन का बोनस छियालीस हजार एक सौ उनसठ रुपए होना चाहिए, जिसे यदि सरकार द्वारा यदि इस मांग को मान लिया जाता है तो इससे हर Railway कर्मचारियों को अट्ठाईस हजार दो सौ आठ रुपए का फायदा होगा। कैसे कैलकुलेशन होता है बोनस की राशि, आइए जानते हैं। पिछले वर्ष सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन रुपए का बोनस मिला था। सात हजार न्यूनतम बेसिक को आधार मानकर दिया गया था। इसमें सात हजार बेसिक के अनुसार एक साल का कुल बेसिक वेतन सात हजार गुणा बारह बराबर चौरासी हजार होगा और एक दिन का चौरासी हजार में तीन सौ पैंसठ से भाग देंगे तो लगभग दो सौ तीस रुपए चौदह पैसे होंगे, जिसमें हम अठहत्तर से गुणा करेंगे तो यह सत्रह हजार नौ सौ इक्यावन रुपया होगा। और यदि बेसिक अठारह हजार मानकर गणना किया जाए तो देखिए क्या होगा। अठारह हजार गुणा बारह बराबर दो लाख सोलह हजार। अब इसमें तीन सौ पैंसठ से भाग देकर एक दिन का अमाउंट निकाल लेंगे तो यह हो जाएगा पांच सौ इक्यानवे रुपया अठहत्तर पैसे। अब इसमें अठहत्तर दिन से गुणा करेंगे तो यह होगा छियालीस हजार एक सौ उनसठ रुपया, जो अभी मिलना चाहिए।